हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज आज हम करने जा रहे हैं UTTARAKHAND BUDGET 2023-24। जितनी भी डिटेल्स आपकी हैं बजट से रिलेटेड, जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछ सकता है, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 से जो क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारा हम इसके अंदर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को गाइज लाइक कर दीजिए, अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। बढ़ते हैं अपने स्लाइड्स पर। सबसे पहले अगर बजट की बात करें गाइज तो बजट होता क्या है, तो बजट के बारे में क्या है देखो, किसी भी सरकार का या किसी भी राज्य का जो पूरे वर्ष का लेखा जोखा होता है, या इसी को आप बोल सकते हो वार्षिक वित्तीय विवरण, मतलब कितने रुपये हमारी जेब के अंदर आने वाले हैं और कितने रुपयों को हम क्या करने वाले हैं, खर्च करने वाले हैं, कितनी आय है, कितना व्यय होने वाला है, इसका पूरा जो विवरण होता है, लेखा जोखा होता है, इसी को आपका क्या बोला जाता है, बजट कहा जाता है। अब अगर बजट की बात करें, हमारे संविधान के अंदर क्या है, क्या कोई प्रावधान है जिसके अंदर बोला गया है कि इस आर्टिकल के तहत बजट पेश किया जाएगा? तो संविधान में कहीं भी बजट शब्द का उल्लेख नहीं मिलता है, लेकिन बजट की जगह पर गाइज वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग है। अगर पूछे केंद्र के बारे में तो केंद्र सरकार जो बजट पेश करती है वो आता है अनुच्छेद 112 के तहत। जबकि राज्य सरकार के बारे में बात करें तो राज्य सरकार आर्टिकल 202 के तहत अपने वार्षिक वित्तीय विवरण को क्या करती है, पेश करती है। ये जो बजट है, इस बजट को पेश किसके द्वारा किया जाता है, तो पेश किया जाता है वित्त मंत्री के द्वारा। अगर पूछे किसकी परमिशन लेनी पड़ती है गाइज, तो परमिशन लेनी पड़ेगी आपको किसकी, केंद्र की बात कर रहे हो तो केंद्र में राष्ट्रपति, और अगर राज्य की बात करेंगे तो राज्य पे राज्यपाल आपका क्या हो जाता है, प्रमुख हो जाता है। तो सबसे पहले आप देखते होंगे बजट सत्र जब हुआ था गैरसैंण के अंदर, तो वहाँ जो भवन है उस भवन में सबसे पहले राज्यपाल का अभिभाषण हुआ था बजट सत्र के दौरान, आपने देखा होगा। तो केंद्र में राष्ट्रपति से परमिशन लेनी पड़ती है और बजट को पेश करने से पहले राज्य के अंदर राज्यपाल से परमिशन लेनी पड़ेगी। भारत की बात करें गाइस तो भारत में याद रखना पहला पेपरलेस बजट कब लाया गया, तो 2021 में निर्मला सीतारमण जी के द्वारा पहला पेपरलेस बजट पेश किया गया था। और पहला स्टेट कौन सा है जिसने पेपरलेस बजट पेश किया, तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। पहले वित्त मंत्री की बात करूं तो षणमुखम शेट्टी जो थे वो पहले क्या थे आपके, वित्त मंत्री थे। वर्तमान वित्त मंत्री की बात करूं भारत की तो ये हैं महिला हैं आपकी कौन, निर्मला सीतारमण जी। हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड के अंदर, तो सबसे पहले आप चलते हैं उत्तराखंड में। देखो उत्तराखंड के बजट के इतिहास को अगर पुराने इतिहास की तरफ चलें तो सबसे पहले कुछ वित्त मंत्रियों से क्वेश्चन पूछ सकता है, तो वो आपको कवर अप करने हैं।
अगर क्वेश्चन पूछता है उत्तराखंड के पहले वित्त मंत्री कौन थे, अब वित्त मंत्री भी दो तरीके से होगा। जब 9 नवंबर 2000 को राज्य का गठन हुआ था तो उस समय अंतरिम सरकार बनी थी और उस अंतरिम सरकार के जो वित्त मंत्री बनाए गए थे वो बनाए गए थे रमेश पोखरियाल निशंक जी। तो ये आपके उत्तराखंड के पहले वित्त मंत्री बन गए। लेकिन उसके बाद 2002 में जब नई सरकार चुनी जाती है, चुनाव के बाद जो निर्वाचित वित्त मंत्री थे उनमें आपका नाम आ जाता है एन डी तिवारी जी का। तो इतना क्लियर हो चुका होगा आपको, एन डी तिवारी पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री भी थे और मुख्यमंत्री जी ने अपने पास ही वित्त विभाग रखा था। वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है पूछे तो दसवें नंबर पर गाइज, ये दसवें, अब ये क्रम का नहीं है, ये व्यक्ति वाइज दसवें हैं, क्योंकि आपके बहुत से वित्त मंत्री ऐसे हैं जो दो बार भी बनेंगे, जिनमें रमेश पोखरियाल निशंक खुद दो बार बने, इंदिरा हृदयेश दो बार चुनी गई थी वित्त मंत्री। तो ये जो क्रम है व्यक्ति वाइज ये दसवें नंबर के हैं और ये हैं आपके प्रेमचंद्र अग्रवाल। वहीं अगर आपसे बात करता है उत्तराखंड की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी, तो आपका आंसर हो जाएगा इंदिरा हृदयेश, पांचवी वित्त मंत्री थी ये, और उसके बाद आई थिंक सातवीं फिर से यही बनी थी। नेक्स्ट अगर देखें, भराणी सैण में बजट पेश करने वाले पहले सीएम कौन थे, तो गाइज आपको पता ही है गैरसैंण ग्रीष्मकालीन राजधानी है, तो वहाँ पर सबसे पहले जो बजट पेश किया गया था वो किया गया था त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के द्वारा। तो ये हो गया हमारा पूर्व के बजट का इतिहास। अब हम चलते हैं उत्तराखंड के बजट 2023-24 पर। सबसे पहले क्वेश्चन क्या बनेगा गाइज आपका, बजट 2023-24 कहाँ पेश किया गया? तो वैसे उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में है, लेकिन ग्रीष्मकालीन राजधानी भराणी शहर में 15 मार्च 2023 को बजट को क्या किया गया, पेश किया गया। अभी इस दौरान मार्च में आपका बजट सत्र चल रहा था गाइज, तो इसी में 15 मार्च 2023 को उत्तराखंड ने अपना बजट पेश किया वित्त मंत्री जी के द्वारा। अगला है उत्तराखंड का कुल बजट कितना रहा, तो 2023-24 में उत्तराखंड का जो कुल बजट है वो है सतहत्तर हज़ार चार सौ सात दशमलव जीरो आठ करोड़। तो सिंपल अगर आप पहला डेटा भी याद रखते हो seventy seven four zero seven crore, ये आपका क्या है, उत्तराखंड का बजट है। वित्तीय वर्ष अगर कब से वित्तीय वर्ष कब से कब तक होता है गाइज, अगर आपसे ये पूछा जाता है तो वित्तीय वर्ष आप याद रखेंगे एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक चलता है। ये जो बजट है सतहत्तर चार सौ सात, ये पहले की तुलना में कितनी बढ़ोतरी हुई है अगर पूछी जाती है तो अट्ठारह दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत की इस बजट में क्या देखने को मिली है, बढ़ोतरी देखने को मिली है। क्योंकि जो पहला बजट था वो था पैंसठ हज़ार पाँच सौ इकहत्तर और इस बार हो गया है सतहत्तर हज़ार चार सौ सात। तो एक कंपैरिजन में प्रतिशत याद रख लो आप, बस हो गया। उत्तराखंड का दो हज़ार तेईस चौबीस के बजट में अट्ठारह दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत की वृद्धि हुई है। नेक्स्ट पर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है, उत्तराखंड का कुल राजकोषीय घाटा कितना है? तो बजट के अंदर कुल जो राजकोषीय घाटा बताया गया है वो बताया गया है नौ हज़ार छियालीस दशमलव नौ एक करोड़। अब सबसे पहले समझ लो गाइज, राजकोषीय घाटा होता क्या है। फिस्कल डिफिसिट बोलते हैं इसे। ये है क्या, जितनी सरकार को आय प्राप्त हुई है, ठीक हो गया, कुल राजस्व जितना प्राप्त हुआ है और जो कुल व्यय है, इन दोनों का अंतर जो कहलाता है वो आपका राजकोषीय घाटा हो जाएगा। अब अगर आपका देखो घाटा हो रहा है, घाटा कब होगा? जब हम खर्च ज़्यादा करेंगे, व्यय ज़्यादा करेंगे और हमको जो आय है वो क्या हो रही है, कम प्राप्त हो रही है। ये घाटा कब नहीं होगा? जब राजस्व आय ज़्यादा होगी और व्यय हमारा क्या होगा, कम। तो घाटा शब्द आ गया है, तो घाटा है तो हमेशा व्यय ज़्यादा होगा और राजस्व जो है मतलब जो आय है वो हमें क्या होगी, कम प्राप्त होगी। तो कुल राजस्व में इसको उधार को छोड़ दिया जाता है, तो उससे निकलता है हमारा राजकोषीय घाटा। अब अगर आपसे क्वेश्चन बनता है उत्तराखंड सरकार को का कुल व्यय कितना रहेगा इस साल में, तो ये अनुमानित है सतहत्तर हज़ार चार सौ सात इनका व्यय है और जो राजस्व आ रहा है, जो हमें पैसा मिल रहा है सरकार को, वो मिलेगा छिहत्तर हज़ार पाँच सौ बयानबे। तो ये दोनों का अंतर देखोगे तो नौ हज़ार छियालीस करोड़ इसका क्या आ जाता है, अंतर आ जाता है। तो यहाँ से आपको ये भी पता चल गया व्यय इतना करेगी सरकार और हमारी जो आय है वो इतनी है, दोनों को घटाते हो तो उससे हमें क्या मिलेगा, राजकोषीय घाटा। अगर बात करें ये जो राजकोषीय घाटा है ये जीडीपी का कितना प्रतिशत है, तो ये उत्तराखंड की जीडीपी का 2.72 प्रतिशत। ये डेटा आपका इंपॉर्टेंट लग रहा है। क्वेश्चन किस तरीके से बन सकता है देखो, उत्तराखंड का कुल राजकोषीय घाटा जीडीपी का कितना प्रतिशत है, तो जीडीपी का कितना प्रतिशत रहेगा, 2.72। ठीक है, ये अनुमानित आंकड़े होते हैं गाइस। जो बजट है ये इस तरीके से हम खर्च करेंगे, सरकार खर्च करेगी, ये बोलती है, तो ये पूरा एक अनुमान होता है। इससे पहले की घाटे की बात करें, पिछले वर्ष जो घाटा रहा है वो रहा है 8,503 करोड़ रुपए। तो ये हो गया हमारा राजकोषीय घाटे से रिलेटेड। नेक्स्ट, अब यहाँ पर हम देखते हैं गाइज, जो भी बजट हमने पेश किया, सरकार को कहाँ कहाँ से पैसा आता है। ऐसे समझो अगर सौ रुपये सरकार के पास आए हैं तो ये सौ रुपये किस किस मद से आए हैं, तो सबसे ज़्यादा जो पैसा हमें आता है, हमारी सरकार को सबसे ज़्यादा जो पैसा आता है, आप इस ग्राफ से देख सकते हो, ये येलो कलर आपको दिख रहा होगा। तो पच, देखो पच्चीस दशमलव दो एक ये है और पच्चीस दशमलव आठ नौ आपका क्या है, ग्रे कलर का आपका बन रहा है। तो ये जो है आपका, ये है स्वयं का कर राजस्व, जो हमें पैसा आ रहा है वो स्वयं के राजस्व कर से कितना आ रहा है, पच्चीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत। वहीं इन पूरे डेटा को देखोगे तो इनमें सबसे ज़्यादा आपको दिखेगा सत्ताईस दशमलव जीरो सात प्रतिशत, ये ही आपका सबसे इम्पोर्टेंट डेटा है। क्वेश्चन बनेगा कैसे, उत्तराखंड बजट 2023-24 के अनुसार उत्तराखंड की सरकार को सर्वाधिक आय कहाँ से प्राप्त होगी? तो उत्तराखंड को सबसे ज़्यादा जो आय प्राप्त होगी वो कहाँ से हो रही है? केंद्रीय सहायता। ये जो रेड कलर है गाइज ये दिखा रहा है आपको, आप इधर देख सकते हो, केंद्रीय सहायता अनुदान। जो भी केंद्र सरकार है वो केंद्र सरकार हमें क्या देती है? अनुदान के रूप में पैसा देगी, उसी से सबसे ज़्यादा आय होगी। दूसरे नंबर पर अगर आप देखते हो तो ये डेटा है पच्चीस दशमलव आठ नौ प्रतिशत। ये हो गया स्वयं का कर राजस्व। स्वयं का कर राजस्व का मतलब क्या है? सरकार को जो खुद टैक्स ले रही सरकार, राज्य सरकार का जो टैक्स है सौ रुपये में से पच्चीस दशमलव आठ नौ रुपये उसे टैक्स से मिलेंगे। तीसरे नंबर पर आता है इसमें पच्चीस दशमलव दो एक प्रतिशत, ये है आपका लोक ऋण, जो भी आपका ऋण से संबंधित डेटा है। बाकी आप देख सकते हो, मेन आपको तीन याद रखना है। क्रम पूछ सकता है कि क्रम के अनु, अनुसार लगाओ उत्तराखंड सरकार को पैसा कहाँ से आता है, तो सबसे ज़्यादा केंद्रीय सहायता से आता है, उसके बाद स्वयं का कर राजस्व आता है और तीसरे नंबर पर आता है लोक ऋण। ऐसे ही सरकार को सौ रुपये तो मिल गए, अब सरकार के द्वारा इन सौ रुपयों को कहीं ना कहीं क्या किया जाएगा गाइज, खर्च किया जाएगा। तो सरकार सबसे ज़्यादा पैसा कहाँ खर्च करती है, तो आप इस परसेंटेज डेटा में देखोगे तो आपको सबसे ज़्यादा दिखेगा पच्चीस दशमलव दो तीन प्रतिशत। तो गाइज पच्चीस दशमलव दो तीन प्रतिशत का मतलब हो गया अन्य व्यय। अब इस अन्य व्यय में इन्होंने डिफाइन किया नहीं है, तो इसे एक बार को छोड़ दो। तो फिर दूसरे नंबर पर आओ, यह है चौबीस दशमलव नौ आठ प्रतिशत। और ये जो चौबीस दशमलव नौ आठ प्रतिशत है ये किसको प्रदर्शित कर रहा है? वेतन भत्ते और मजदूरी। मतलब जो भी सरकारी कर्मचारी हैं उनका वेतन हो गया, उनके भत्ते हो गए, या जो मजदूरी से संबंधित पैसा हो गया, इसमें सबसे ज़्यादा सरकार को क्या देना पड़ता है? पैसे को देना पड़ता है। तो दो तरीके से क्या बनेगा देखो, उत्तराखंड सरकार का सर्वाधिक व्यय कहाँ होता है? अगर ऑप्शन में अन्य व्यय है तो आप आंसर करके आओगे अन्य व्यय, लेकिन अगर ऑप्शन में अन्य नहीं है तो तब आप बोलोगे वेतन में क्या होता है, सबसे ज़्यादा पैसा खर्च किया जाता है सरकार के द्वारा। बाकी सारा डेटा है आप देख सकते हो, 9.81 प्रतिशत जो है वो पेंशन के रूप में देना पड़ता है। ये सारा डेटा है। तो मेन आपको बस क्वेश्चन बनेगा तो एक ही बनेगा, सबसे ज़्यादा व्यय किसमें होता है सरकार का, तो वेतन और भत्तों में उत्तराखंड सरकार सबसे ज़्यादा पैसा खर्च करती है। अब आ जाते हैं गाइस बजट की विशेषताएं। इस बजट में क्या-क्या चीज़ें ऐसी बोली गई जिनसे हमारे एग्जाम में क्या बन सकता है क्वेश्चन। तो सबसे पहले बोला गया इसके अंदर छः एरोमा वैली का क्या किया जाएगा, विकास किया जाएगा। एरोमा वैली कितनी बनेंगी, पहला क्वेश्चन तो यही बन गया, तो छः एरोमा वैली बनेंगी, सुगंधित पुष्प से संबंधित आपकी ये होती हैं। कहाँ कहाँ बनेंगी देखो ये देखना है आपको। पहला है lemon grass plus mint valley, तो ये बनाई जा रही है आपकी कहाँ पर, हरिद्वार में।
दूसरा है सिनामन वैली कहाँ बनेगी पूछेगा तो ये नैनीताल और चंपावत में इसको क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। थर्ड है आपकी डेमस्क गुलाब वैली, ये बनाई जाएगी चमोली और अल्मोड़ा के अंदर। मिंट वैली कहाँ पर बनेगी पूछता है तो उधम सिंह नगर के अंदर बनाई जाएगी। वहीं अगर तिमूर वैली की बात करें तो तिमूर वैली पिथौरागढ़ में, अभी तिमूर जो आपका है गाइड सेलाकुई अनुसंधान केंद्र, वहाँ पर भी इसके विकास की बात की जा रही है संवर्धन के लिए। अगला है lemon grass valley. Lemon grass valley कहाँ पर बनेगी पूछेगा तो पौड़ी के अंदर। तो ये आपका पूरा का पूरा छः डेटा है गाइज। इसके अंदर आपको क्या करना है, पहला क्वेश्चन कितनी वैली बनेंगी तो छः एरोमा वैली बनेंगी, कहाँ कौन सी है ये आपको हो गया। पौड़ी से अभी लेटेस्ट का क्वेश्चन याद रखना, गरीबी उन्मूलन, ठीक है, उत्तराखंड सरकार ने अपनी क्या निकाली है, रिपोर्ट निकाली है गरीबी उन्मूलन में सबसे टॉप पर जो आपका जिला रहा है, गरीबी को हटाने में प्रयास करने वालों में सबसे टॉप पर जो जिला है वो पौड़ी गढ़वाल जनपद है। नेक्स्ट है जी ट्वेंटी के लिए बजट। अब यहाँ पर जी ट्वेंटी आपको पता ही है, जी ट्वेंटी का अट्ठारहवां जो संस्करण हो रहा है वो 2023 में भारत के अंदर हो रहा है। भारत के अंदर अलग अलग विषयों पर अलग अलग जगहों पर इसकी मीटिंग होगी। तो उत्तराखंड में तीन जगह या तीन मीटिंग होंगी इसकी। पहली मीटिंग रामनगर में हो चुकी है 28 से 30 मार्च। अगर पूछे विषय क्या है इसका तो विज्ञान पर आधारित ये था। दूसरी और तीसरी ऋषिकेश में होने वाली है मई और जून के महीने में। तो पहला क्वेश्चन क्या है, जी ट्वेंटी की उत्तराखंड में कितनी बैठकें, तीन बैठकें। इस जी ट्वेंटी के लिए कुछ ना कुछ पैसा खर्च करना पड़ेगा क्योंकि विदेशों से मेहमान आ रहे हैं, तो इसके लिए सौ करोड़ रुपए अलग से बजट में क्या कर दिए गए हैं, रखे गए हैं। नेक्स्ट है आपका UTTARAKHAND BUDGET के प्रमुख सात बिंदु। तो आपने जब भारत का बजट देखा होगा तो उसमें सप्त ऋषि बोला गया था, मतलब इस साल बजट सात स्तंभों पर खड़ा था या सात क्षेत्रों पर प्रमुख रूप से सरकार पैसा इन्वेस्ट कर रही थी। इसी तरीके से उत्तराखंड में भी इंद्रधनुष सप्त किरण के नाम से इसको क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। इंद्रधनुष में जैसे सात रंग होते हैं ऐसे ही सप्त किरण बोला गया है। अब इनमें है क्या क्या, मानव पूंजी में निवेश किया जाएगा ये बोला गया है। दूसरा है क्षमता संवर्धन की जाएगी, मतलब कैपेसिटी बढ़ाई जाएगी आपकी। अब ये क्षमता संवर्धन होगा किस तरीके से, रोडों का विकास करके, ताकि इजीली कम टाइम पर ट्रांसपोर्टेशन हो सके। स्वास्थ्य सुविधाओं पर ध्यान दिया दिया जाएगा बोला है। अब स्वास्थ्य सुविधाओं में इसमें क्या, एयर एम्बुलेंस आपको पता ही है, इधर देहरादून से ऋषिकेश के बीच में पहली एयर एम्बुलेंस का प्रचालन किया था उत्तराखंड सरकार ने। पूंजीगत व्यय में वृद्धि की जाएगी, ठीक है, पूंजीगत व्यय और राजस्व व्यय दो चीज़ें होती है गाइज। पूंजीगत व्यय क्या होता है, जिस चीज़ पर सरकार जो पैसा खर्च कर रही है वो पैसा क्या बाद में सरकार को आय देगा। राजस्व व्यय होता है जैसे सैलरी में खर्च कर दिया। दो एग्जाम्पल समझो, राज्य की सरकार ने हॉस्पिटल का निर्माण किया या रोडों का निर्माण किया, वो पूंजीगत व्यय है। ऐसे ही जो सरकार सैलरी पर खर्च कर रही है वो आपका राजस्व व्यय के अंदर आ जाता है। तो इस बार बोला गया है कि हम पूंजीगत व्यय में क्या करेंगे, वृद्धि करेंगे। अगला कनेक्टिविटी। कनेक्टिविटी मतलब अंतिम छोर तक जो भी अंतिम व्यक्ति है राज्य के अंदर। अब कनेक्टिविटी का मतलब अंतिम व्यक्ति कौन रहेगा? पिथौरागढ़ के सीमावर्ती क्षेत्र में जो राजी जनजाति रह रही है या चमोली में, उत्तरकाशी में, इन सीमावर्ती इलाकों को डायरेक्टली कनेक्ट किया जाएगा हमारे किससे, जो डेवलप्ड क्षेत्र हैं, देहरादून हो गया, यूएस नगर हो गया, तो यहाँ पर रोडों का विकास किया जाएगा, पर्यटन का विकास किया जाएगा, इस तरीके से। अगला है प्रौद्योगिकी आधारित विकास। अब डेवलपमेंट तो किया जाएगा लेकिन उसमें टेक्नोलॉजी को क्या किया जाएगा, इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा। इसके लिए जितने विश्वविद्यालय हैं उनको वाईफाई से कनेक्ट किया जाएगा। उसके बाद गाँवों में जो टेलीफोन सुविधा है वो दी जाएगी, तो इनके बारे में बोला गया है। अगला है इकोलॉजी प्लस इकोनॉमी। तो ecology plus economy sustainable development की बात की गई है उत्तराखंड के अंदर। मतलब हम डेवलपमेंट तो करेंगे, इकोनॉमी तो बढ़ाएंगे अपनी, लेकिन साथ ही साथ पर्यावरण को कोई हानि भी नहीं होनी चाहिए। और इसके लिए पहली बार सरकार ने पूंजीगत व्यय का 0.5% किस पर, पर्यावरण पर खर्च करने की क्या की है, बात की है। मतलब जो भी हम व्यय करेंगे उसमें से 0.5% पैसा जो है वो जलवायु पर होगा, कि जो भी हम इंडस्ट्री बना रहे हैं या जो भी हम विकास कर रहे हैं उससे हमारी जलवायु को कोई इफेक्ट पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है, ये पूरा व्यय किया जाएगा 0.5% आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगर बढ़े, प्रमुख परियोजनाओं हेतु बजट। तो कौन-कौन सी परियोजनाओं पर कौन कितना बजट आपका लागू किया गया है ये देखना है। तो नंदा गौरा योजना के लिए सरकार 282 करोड़ पेश करेगी। एक बार इस वाले डेटा को ना आप एक बार पढ़ के चले जाना, क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत आ, कम हैं। लेकिन कई बार क्या होता है, एग्जामिनर बना देता है आपका, वो सीधे पूछ देता है 2023-24 बजट में वात्सल्य योजना के लिए कितना बजट रखा गया या कितना पैसा निर्धारित किया गया। तो मिलेट मिशन, मिलेट मिशन पूछ सकता है, क्योंकि 2023 का जो वर्ष है इसको क्या किया गया है, मोटे अनाज का वर्ष घोषित किया गया है। मिलेट जो होता है मोटे अनाज होते हैं, जैसे ज्वार हो गया, बाजरा हो गया। और इस बार केंद्र सरकार ने भी मिलेट के लिए एक अलग से नाम दिया है, अन्न श्री, श्री अन्न बोला है। मोटे अनाज को क्या बोला है गाइज, श्री अन्न बोला है। और इसी श्री अन्न के विकास के लिए एक केंद्र स्थापित किया जाएगा हैदराबाद के अंदर, जो वहां पर बताएगा किस तरीके से मोटे अनाज को और ज़्यादा विकसित किया जाए। तो इसके लिए राज्य सरकार ने भी 15 करोड़, मडुआ हो गया, झंगोरा हो गया, ये हमारे मिलेट मिशन के अंदर आते हैं। मिलेट मिशन राज्य सरकार ने कब स्टार्ट किया पूछे तो 16 फरवरी 2023 से किया है। अटल आयुष्मान योजना में 400 करोड़ देगी सरकार। वात्सल्य योजना 23 करोड़ रुपए 2 अगस्त 2023 से स्टार्ट की थी मुख्यमंत्री ने इसे।
पीएम श्री योजना के लिए बयानबे करोड़ है। मुख्यमंत्री बाल पोषण अभियान के लिए 26 करोड़ रुपए है। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना के लिए 19 करोड़ है। तो बस एक बार आप परियोजना देख लो, अगर ज़्यादा आपको पढ़ना है तो इस परियोजना से रिलेटेड ईयर देख लेना कि कब इसको लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है मिशन एप्पल योजना, सेब के विकास के लिए 35 करोड़ दिए गए हैं। लखवाड़ परियोजना 500 करोड़ रुपए। आप कमेंट करके बताओ लखवाड़ परियोजना किस नदी पर स्थित है। जोशीमठ आपदा पुनर्वास के लिए 1000 करोड़। अभी आपको पता ही है जोशीमठ में आपदा आई थी, भूधसाव हुआ था, उसके लिए इनको नई जगह पर स्थापित विस्थापित किया जा रहा है। कहाँ? पीपल कोटी। और इसमें गाइज पहले प्रावधान था आपका चार हज़ार आई थिंक, एक बार आप देख लेना चार हज़ार रुपये। और अब ये चार हज़ार से बढ़ाकर जो पैसा दिया जा रहा है इनको रेंट के लिए वो पाँच हज़ार कर दिया गया है। अगला प्रश्न है समग्र शिक्षा अभियान के लिए आठ सौ तेरह दशमलव तीन करोड़ एक तीन करोड़। शिक्षा पर हम दस हज़ार चार सौ उनसठ करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। कमेंट करके आप बताओ स्वास्थ्य पर उत्तराखंड सरकार ने कितना पैसा खर्च किया है इस बार के बजट में। अगला है स्वरोजगार योजना 40 करोड़ उत्तराखंड स्वरोजगार योजना के लिए स्टार्ट किए हैं, 40 करोड़ प्रावधान किया गया है। उत्कृष्ट क्लस्टर विद्यालय की बात करें, जैसे आपने देखा होगा हर ब्लॉक के अंदर एक क्लस्टर विद्यालय खोला जाएगा, तो उसके लिए अलग से इक्यावन करोड़ रुपए का क्या किया गया है, बजट का प्रावधान किया गया है। तो ये डेटा एक बार परियोजना है, ये परियोजना हाईलाइटेड रही इस इस बार के बजट में, तो आप इन परियोजनाओं से एक बार बस ये देख लेना इन परियोजनाओं को स्टार्ट कब किया गया है और क्या इनके मुख्य बिंदु हैं। नेक्स्ट अगर देखें ग्राम्य विकास महायोजना, इस बार गांवों के विकास के लिए एक नई योजना पर स्टार्ट की गई है ग्राम्य विकास महायोजना, और इसके लिए सरकार ने पाँच करोड़ रुपए का क्या किया है, बजट में प्रावधान किया है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पर, बजट सत्र के प्रमुख बिंदु क्या रहे। देखो तो सबसे पहले नकल विरोधी अध्यादेश को लागू करने के लिए यहाँ पर बात की गई है। दूसरा, राज्य आंदोलनकारी हेतु 10% का आरक्षण की बात की गई है। वहीं महिला आरक्षण को भी कितना कर दिया गया है गाइज, 30% कर दिया गया है। ये दोनों आरक्षण क्षैतिज आरक्षण है, ये आप याद रखना। 2025 तक राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाने का क्या रखा गया है, लक्ष्य रखा गया है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो दो लक्ष्य इस बार बजट में बोले गए हैं। पहला है सर्वश्रेष्ठ राज्य बनाने का लक्ष्य कब तक है, तो 2025। एक भारत सरकार ने 2025 तक टीबी मुक्त देश, टीबी मुक्त बनाया है, ठीक है। जो टीबी होती है ट्यूबरक्लोसिस गाइज, तो इससे मुक्त हो जाएगा भारत 2025, ऐसा लक्ष्य है। और उसी की तर्ज पर उत्तराखंड ने ये लक्ष्य रखा है कि हम 2024 तक टीबी से क्या हो जाएंगे, मुक्त हो जाएंगे। तो ये उत्तराखंड सरकार का लक्ष्य है। ऐसे ही विश्व का जो लक्ष्य है, जो आपका डब्ल्यू एच ओ ने रखा है, वो रखा है दो हज़ार का, कि जो पूरा विश्व है वो 2030 तक टीबी से क्या हो जाएगा, मुक्त हो जाएगा। तो ये आपको याद रखने। अगला प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन के लिए पूंजीगत व्यय का 0.5 प्रतिशत व्यय किया जाएगा, ये मैंने आपको बता ही दिया है। जीईपी सकल पर्यावरण उत्पाद लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है पूछेगा, तो देश का पहला राज्य बन चुका है आपका उत्तराखंड। नेक्स्ट की बात करें गाइस तो जेंडर बजट की भी, देखो जेंडर बजट क्या है, ये आपका हर साल केंद्र सरकार भी अलग से पेश करती है, मतलब बजट के अंदर ही इसके लिए अलग से पैसा रखा जाता है, और राज्य सरकार ने भी इसका प्रावधान कर दिया है। तो भारत के अंदर पहली बार जेंडर बजट कब आया पूछेगा, तो ये 2005-6 में लाया गया था। उसके बाद राज्य में 2007-8 में पहली बार उत्तराखंड ने अपना जेंडर बजट क्या किया था, पेश किया था। इस बार 2023 में इसमें बढ़ोतरी कर दी गई है और ये कितना कर दिया गया है, तेरह हजार नौ सौ बीस करोड़ रुपए किस पर खर्च करेगी सरकार, जेंडर बजट इसके लिए अलग से पारित किया गया। अगली बात क्वेश्चन है गाइस, देखो उत्तराखंड राज्य पर कर्ज कितना है पूछे, तो बजट के अंदर बोला गया है 2023 तक अड़सठ हजार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए क्या हो चुका है, हम पर लोन हो चुका है। और ये लोन 2024 तक बढ़कर हमारी क्या है, बजट के बराबर पहुंच जाएगा, मतलब सड़हत्तर के आसपास ये क्या हो जाएगा, 2024 तक पहुंच जाएगा। तो ये भी याद रखना है क्योंकि अभी सतहत्तर चार सौ सात हमने बजट पेश किया है, इतना ही कर्ज हो जाएगा उत्तराखंड सरकार को 2024 में। नेक्स्ट की बात करूं गाइज, तो ये बोला गया बजट में इंटीग्रेटेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट। अब ये होता क्या है इंटीग्रेटेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट, ऐसे इंस्टीट्यूशन जहां पर जो बच्चा है वो अपना डिप्लोमा, उसके बाद डिग्री और स्ना-, स्नातक की डिग्री, और उसके बाद अगर जैसे बीटेक की बात करूं तो आपको पॉली के लिए डिप्लोमा करना पड़ेगा, उसके बाद आपको क्या बीटेक, फिर बीटेक के बाद एमटेक, ये तीनों कोर्स एक ही में प्रोवाइड हो जाए, मतलब एक ही इंस्टीट्यूशन में प्रोवाइड हो जाए, इसी को बोला गया है इंटीग्रेटेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट। और इसको जो स्टार्टिंग कर दी गई है, कहाँ से की गई है, राजकीय पॉलिटेक्निक नरेंद्र नगर से इसको स्टार्ट कर दिया गया है। अगला बोला गया राज्य स्तरीय ट्रेनिंग प्लेसमेंट केंद्र कहाँ खोला जाएगा, तो रोजगार के अवसरों को बढ़ाने के लिए सरकार आमवाला देहरादून में प्लेसमेंट केंद्र को क्या कर रही है, ओपन कर रही है। और ये जो प्लेसमेंट इंस्टीट्यूशन है ये तकनीकी शिक्षा निदेशालय के अधीन क्या करेगा, काम करेगा। अगला इसी बजट में बोला गया गाइज, जो खेल महाकुंभ है इसके लिए 15 करोड़ रुपए दिए जाएंगे। युवाओं के लिए युवा मंगल दल स्वावलंबन योजना के लिए कितना, 5 करोड़ का बजट प्रावधान किया गया।
बजट के अंदर राज्य की विकास दर। अब देखो ये बजट दो चीज़ें होती है, एक होता है आर्थिक सर्वेक्षण, एक होता है बजट। बजट से एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण लाया जाता है, मतलब इस पूरे वित्तीय वर्ष में 2022-23 में जो भी बजट रखा था, सरकार ने जैसा बोला था हम इतना खर्च करेंगे, यहाँ यहाँ खर्च करेंगे, तो कहाँ कहाँ पर सरकार ने कितना खर्च किया, कितना आपका आय हुई, कितना व्यय हुआ, ये पूरा जो बताता है ये आर्थिक सर्वेक्षण बताता है। तो इस आर्थिक सर्वेक्षण में राज्य की जो विकास दर बताई गई है वो 7.09 प्रतिशत बताई गई है, जबकि 2021-22 में ये कितनी थी, 7.05 थी। इसी आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार जो प्रति व्यक्ति आय है उत्तराखंड की वो दो लाख तैंतीस हज़ार हो चुकी है, जबकि भारत की आपने देखी होगी बजट में बोली गई थी एक लाख सत्तानवे हज़ार है और उत्तराखंड की प्रति व्यक्ति आय दो लाख तैंतीस हज़ार हो चुकी है। राज्य में कुल बेरोजगार कितने हैं पूछे इस रिपोर्ट के अनुसार, तो आठ दशमलव छः आठ लाख बेरोजगार हैं। वहीं अगर बात करें राज्य में कुपोषित बच्चे कितने हैं, तो छः हज़ार चार सौ निन्यानवे कुपोषित बच्चे हैं। अब यहाँ से गाइस देखिए, ये तो हमने देख लिया मेन सार। मुख्यमंत्री प्रेमचंद, ये वित्त मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल जी के द्वारा जो बजट पेश किया गया था उसके आपसे अलग से कॉपी उत्तराखंड गवर्नमेंट की साइट पर मिल जाएगी। तो उस कॉपी से कौन-कौन से प्रमुख क्वेश्चन हो सकते हैं वो हम आप डिस्कस करेंगे। मेनली जो क्वेश्चन बन सकते थे वो आपके यहाँ से बन जाएंगे, लेकिन कभी डीप में क्वेश्चन बन गए और फिर आपको पता चले कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया है, तो उसके लिए हम एक बार पीडीएफ को ओवर थ्रू कर लेते हैं कौन-कौन से प्रमुख पॉइंट हैं जो बोले गए थे वित्त मंत्री जी के द्वारा। तो वीडियो को गाइज लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। किसी और टॉपिक पर अगर आप और चाहते हैं वीडियो जो लेटेस्ट में चल रही हो वो आपको मिले तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो गाइज ये देख सकते हैं आप, बजट में सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये अमृतकाल का क्या था, पहला बजट था। तो अमृतकाल का पहला बजट कब पेश किया गया पूछेगा तो आप बोलोगे 2023 के अंदर। नेक्स्ट अगर देखें तो ये आ जाता है आपका मुख्यमंत्री जी के द्वारा कौन सी बातों पर बोला गया है, सरलीकरण, समाधान और निस्तारीकरण के मार्ग पर पारदर्शिता के साथ आगे बढ़ने की क्या कही गई है, बात कही गई है। सप्तऋषि का कॉन्सेप्ट मैंने बता ही दिया है आपको। अगला आपको याद रखना है, इस वर्ष मंडल के स्थान पर जनपदवार पूर्व बजट संवाद आयोजित किए गए हैं। मतलब इससे पहले जो बजट था वो मंडल वाइज निकलता था, 2023 के दौरान पहली बार ये क्या किया गया, जनपदवार निकाला गया है।
वहीं इस बार बजट में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, ईमेल, बजट निदेशालय की वेबसाइट और व्हाट्सएप के माध्यम से लोगों से भी बोला, पूछा गया कि आप क्या क्या चीज़ें चाहते हैं बजट में। तो लोगों के साथ बजट में सहभागिता किस वर्ष पहली बार इंट्रोड्यूस करवाई गई उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा पूछे तो 2023 में बोलोगे। वहीं अगर नेक्स्ट देखें, सशक्त उत्तराखंड 2025 तक बता दिया है। सात प्राथमिक बिंदुओं पर बात की गई है, वो इसमें मैंने आपको मार्क कर दिया देखिए। तो अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो एक बार पूरा पढ़ सकते हैं। इसके अंदर जो पीडीएफ में जो हमने बजट में नहीं पढ़ा वो देख लेते हैं। जी ट्वेंटी मैंने आपको बता दिया है, एक बार आप गो थ्रू कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। यहाँ पर तीन चीज़ें हैं देखिए, सुशासन के लिए अपनी सरकार portal, e cabinet, e office, CM helpline 1905, सेवा का अधिकार और एक नई चीज़ भ्रष्टाचार पर रोक लगाने के लिए भ्रष्टाचार मुक्त ऐप लागू की गई, बनाई गई है। और भ्रष्टाचार मुक्त ऐप का जो नंबर है गाइज, ये नंबर याद रखना है आपको 1064, तो 1904 1905 सीएम हेल्पलाइन है और 1064 भ्रष्टाचार के लिए आपका नंबर है। वहीं दूसरा देखें अगर गाइज, युवा शक्ति के लिए तीन चीज़ें जरूरी हैं, त्रिवेणी बोला गया है, तो युवा शक्ति के लिए त्रिवेणी में कौन शामिल नहीं है पूछे। इनोवेशन की बात की गई है, इंक्यूबेशन की बात की गई है और स्टार्टअप की बात की गई है। वहीं अगर आगे बढ़ें, एनसीसी कैडेट्स की बात करें तो बोला गया कि प्रदेश में थर्टी नाइन थाउजेंड उनतीस उनचालीस हज़ार एनसीसी कैडेट्स हैं। इनको पहले केवल पंद्रह रुपये प्रति कैडेट मिलता था, मतलब जब भी ये सफाई के लिए बाहर जाते थे तो एक पर पंद्रह रुपये खर्च होता था, लेकिन ये राशि बढ़ा करके आप कितनी कर दी गई है, पैंतालीस कर दी गई है। वहीं बोला गया है कि एनसीसी कार्यालय का भवन बनाया जाएगा, इसके लिए अलग से एक करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। अगला अगर देखें तो ये परियोजनाएं हैं, ये परियोजना मैंने आपको बता दी है, पीएम श्री योजना, तो आप ये देख सकते हो पूरी मार्क की हुई है। उसके बाद अगर नेक्स्ट देखें, ये आप देख सकते हो युवा शक्ति को अवसर प्रदान करने के लिए संघ लोक सेवा आयोग, एनडीए, सीडीएस या फिर उसके समकक्ष कोई भी जो है परीक्षा का अगर आपने रिटर्न पास कर दिया है तो इंटरव्यू के लिए सरकार कितना देगी आपको, पचास हज़ार रुपये देगी। Next guys, work force development project, ये अलग अलग प्रोजेक्ट हैं, मैंने बता दिए हैं आपको। मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना चालीस करोड़ रुपए करेगी। उत्कृष्ट क्लस्टर विद्यालय बता दिया है आपको, समग्र शिक्षा योजना बता दिया है। तो एक बार देख लेते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं।
राजकीय पॉलिटेक्निक नरेंद्र नगर में इंटीग्रेटेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट का संचालन प्रारंभ करने के लिए क्या है, कार्यवाही गतिमान है, ये मैंने बता दिया है आपको। अगला यहाँ पर आमवाला देहरादून में रोजगार के लिए क्या होगा, ट्रेनिंग प्लेसमेंट केंद्र खोला जाएगा, ये बोला गया है। खेल महाकुंभ हो चुका है, देख चुके हैं हम। सरकारी सेवाओं में 30% महिला आरक्षण बता दिया है आपको। अगला ये है गाइज, पीडीएफ में नहीं पढ़ा था, अगर ये क्वेश्चन डीप जाए पूछ ले। इस बार सरकार ने जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती हैं इनका जो वेतन है वो क्या कर दिया है, बढ़ा दिया है। तो वेतन कितना कर दिया है पूछे, देखो 4500 इनको पहले से मिलता था, अब राज्य सरकार 4800 और देगी, तो ये धनराशि इनकी 9300 रुपये मानदेय हो चुका है। वहीं जो सह कार्यकर्ती होती है उनको 3500 के अतिरिक्त 2750 की धनराशि और दी जाएगी, तो टोटल कितना हो गया 6250। तो ये मार्क किया है मैंने, ये आप देख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है गाइज, एक बार इसका हम देख लेते हैं लास्ट का। ये आप देख सकते हैं गाइज, 2023-24 के बजट में कोई राजस्व घाटा अनुमानित नहीं है। अगर पूछे बजट 2023-24 के अनुसार उत्तराखंड का राजस्व घाटा कितना है तो आप बोलोगे जीरो। सरकार बोल रही है इस बार हमें राजस्व घाटा ना हो करके हम सरप्लस में हैं, मतलब हम ज़्यादा कमा रहे हैं। और ये सरप्लस कितना है, 4309 करोड़ 55 लाख, ये आप देख सकते हैं 9046 करोड़। अब देखो दोनों चीज़ें क्या अलग हैं, राजस्व घाटा अलग होता है और राजस्व जो आपका दूसरा क्या है राजकोषीय घाटा, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। राज्य का राजकोषीय घाटा कितना है पूछेगा तो आप बोलोगे 9046 करोड़, लेकिन राजस्व घाटे की बात करेगा तो राजस्व घाटा सरकार ने इस बार दिखाया कि हमें कोई भी घाटा नहीं हो रहा है। तो ये थोड़ा सा आपका अंतर है। क्वेश्चन पूछे राजस्व घाटा कितना अनुमान है, वहां आप ये मत लगाना, वहां आप जीरो बोलोगे। वहीं अगर हम देखें कुल व्यय बावन हजार सात सौ सैंतालीस करोड़ इकहत्तर लाख रुपए है, जबकि जो आपका व्यय होगा राजस्व लेखे का व्यय होगा वो है चौबीस हजार छः सौ उनसठ करोड़। तो ये दोनों चीज़ें आप डेटा याद रख सकते हैं। फिर अगला पॉइंट बनेगा 2023-24 में ऋणों के प्रतिदान में हमें ग्यारह हज़ार दो सौ सत्ताईस करोड़ तिरसठ लाख ब्याज की अदायगी के रूप में छः हज़ार एक सौ इकसठ करोड़ चालीस लाख रुपए मिलने वाला है। तो ये चीज़ें याद रखोगे आप। एक आपको याद रखना है गाइज, महिला अपराध को रोकने के लिए पहले उत्तराखंड पुलिस ने गौरा शक्ति योजना के तहत उत्तराखंड पुलिस ऐप में गौरा शक्ति मॉड्यूल क्या कर दिया गया है, दे दिया गया है। तो गौरा शक्ति योजना किससे संबंधित है, महिला अपराध की रोकथाम के लिए। किसने स्टार्ट किया है इसको, उत्तराखंड पुलिस ने इसको क्या किया है, स्टार्ट किया है।
नेक्स्ट आपको याद रखना है गाइस, देखिए इलेक्ट्रॉनिक एफआईआर पंजीकृत करने हेतु cyber crime police station Dehradun को ई थाना अधिकृत कर ऑनलाइन एफआईआर की सुविधा प्रदान की गई है। तो ये राज्य का पहला ई एफआईआर पंजीकृत थाना बन चुका है। कहाँ पर बन चुका है? देहरादून के अंदर। दूसरा आपको याद रखना है, भारत के नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार लूटी, चोरी, संपत्ति बरामदगी का राष्ट्रीय औसत जो है वो कितना है? तीस दशमलव दो प्रतिशत है। सभी प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेशों में लूटी, लूट ऑब्लिक चोरी, संपत्ति की बरामदगी में अड़सठ प्रतिशत के साथ उत्तराखंड राज्य का क्या है? प्रथम स्थान है। मतलब इसका मतलब क्या है, अगर देश के अंदर सौ क्राइम हो रहे हैं, वो लूटपाट के हो गए, चोरी के हो गए, तो उनमें से तीस प्रतिशत जो केस हैं, मतलब तीस केस में तो पैसा वापस हो जाता है, जो पुलिस है वो काम कर लेती है। ये उत्तराखंड के अंदर सौ केस हैं तो सौ केस में से अड़सठ केस ऐसे होते हैं जिनमें चोरी हो गई, लूटपाट हो गई, ये मामले पकड़ लिए जाते हैं। तो इस मामले में उत्तराखंड पहले नंबर पर है। वहीं अगर पुलिस थानों की बात करें तो गृह मंत्रालय भारत सरकार द्वारा वर्ष 2022 में देश के टॉप टेन थानों में उत्तराखंड राज्य के जनपद चंपावत के थाना बनबसा को कौन सा स्थान दिया गया है? तीसरा। तो उत्तराखंड का टॉप टेन पुलिस थानों में कौन सा पुलिस थाना है पूछे तो बनबसा पुलिस थाना तीसरे नंबर पर आता है। अगला आपको याद रखना है गाइज, अटल नवीनीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन, मिशन का नाम है अमृत मिशन, सुना होगा आपने। तो इस अमृत मिशन में परिवारों को मूलभूत सुविधाएं, अब इसमें क्या आती है, जल मिलना चाहिए, सीवरेज सिस्टम होना चाहिए, वर्षा जल निकासी, पार्क निर्माण, इसके लिए कितने नगर निगमों को चिन्हित किया गया है पूछे तो छह नगर निगम, देहरादून, हरिद्वार, रुड़की, काशीपुर, रुद्रपुर, हल्द्वानी, काठगोदाम वाला इलाका, और इसके अलावा पर्यटन नगरी किसको, नैनीताल को क्या किया गया है, सम्मिलित किया गया है। किस योजना के लिए? अमृत मिशन के लिए। अगला है गाइज आपका श्वान पशु बंध्याकरण के लिए, मतलब जो आवारा पशु होते हैं जो घूमते रहते हैं उनके लिए क्या करा जा रहा है, एक अलग से कैंपस बनाया जाएगा और ये है ए बी सी कैंपस। तो क्वेश्चन क्या बन सकता है, पहला श्वान पशु या जो आवारा पशु हैं उनको बांधने के लिए कौन सा कैंपस बनाया जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा ए बी सी कैंपस में। नेक्स्ट है गाइज आपका राज्य में शहरों के सुनियोजित विकास को देखते हुए, मतलब शहरों के विकास करने के लिए एक नीति लाई गई है और ये नीति कौन सी है, transferable development rights policy. Uttarakhand राज्य ने शहरों के सुनियोजित विकास के लिए ट्रांसफरेबल डेवलपमेंट राइट्स पॉलिसी कब लागू की, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 2022। तो ये विकास नीति 2022 को क्या किया गया है, अधिसूचित किया गया है, तो ये याद रखना आप।
नेक्स्ट गाइज यहाँ पर दो चीज़ें याद रखनी है। हरिद्वार को पर्यटन नगरी के रूप में विकसित किया जा रहा है और जो ऋषिकेश है इसको योग नगरी के रूप में क्या किया जाएगा, विकसित किया जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 की, तो इसमें बोला गया है राष्ट्रपति पुरस्कार समेत राज्य निकायों को कुल छह पुरस्कार प्राप्त हुए। क्वेश्चन क्या बनेगा, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में उत्तराखंड के कितने निकायों को पुरस्कार प्राप्त हुए हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका छह। इनमें दीनदयाल उपाध्याय राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के अंतर्गत हिमालयी राज्यों में राज्य को दो करोड़ की क्या है, धनराशि पुरस्कार के रूप में दी गई है। वहीं प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत नगर निकाय देवप्रयाग को राष्ट्रीय स्तर पर हिमालयी राज्य श्रेणी में पुरस्कार दिया गया है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना में हिमालयी राज्य श्रेणी में किसे पुरस्कार किया गया? देवप्रयाग को पुरस्कृत किया गया है। नेक्स्ट पंचायती राज से अगर हम देखें तो पंचायती राज व्यवस्था के सुदृढ़ीकरण के लिए बजट 2022-23 में क्या किया गया है गाइज? 200 पंचायत भवनों के निर्माण हेतु धनराशि स्वीकृत की गई है। दूसरा, पलायन बहुत ज़्यादा हमारा क्या रहा है गाइज, विषय रहा है, पलायन से क्वेश्चन पूछता ही है। तो मुख्यमंत्री पलायन रोकथाम योजना के तहत बजट में कितने प्रावधान किया गया है पूछे तो पलायन को रोकने के लिए 25 करोड़ रुपए का क्या किया गया है, प्रावधान किया गया है। और वहीं मुख्यमंत्री सीमांत क्षेत्र विकास योजना के तहत 20 करोड़, ताकि जो हमारे सीमावर्ती क्षेत्र हैं उनका डेवलपमेंट हो सके। नेक्स्ट आपका अमृत सरोवर से है गाइज। हमारे राज्य को 75 सरोवर प्रति जनपद की दर से 975 अमृत सरोवर बनाने थे, लेकिन हम बना रहे हैं 1222। तो हमारा अमृत सरोवर में जो क्रम है वो तीसरा आता है, थर्ड है, ठीक है। अमृत सरोवर क्या है, जल संरक्षण के लिए इसको विकसित किया जा रहा है। हर जिले में 75 क्या करे जाएंगे, सरोवर विकसित किए जाएंगे। इसमें पहले नंबर पर आपका यूपी, फिर जम्मू कश्मीर और तीसरे नंबर पर आता है उत्तराखंड। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है गाइज, आपको पता ही है यहाँ पर फिल्मों का भी काफ़ी बन सकती है क्योंकि पहाड़ी एरिया है। तो इस बार सरकार ने फिल्म परिषद की स्थापना के अंतर्गत आगामी वित्तीय वर्ष में 11 करोड़ रुपए का क्या किया गया है, प्रावधान किया है। तो फिल्म परिषद में कितना खर्च करेगी सरकार, 11 करोड़ खर्च करेगी। वहीं चार धाम यात्रा मार्गों पर वाटर एटीएम क्या किए जाएंगे, अधिष्ठापित किए जाएंगे। तो चार धाम मार्ग पर कौन से एटीएम लगाए जाएंगे, वाटर एटीएम, या फिर वाटर एटीएम लगाने वाला राज्य पूछेगा तो उत्तराखंड राज्य बोल दोगे।
नेक्स्ट है गाइज आपका हेमकुंड साहिब तथा केदारनाथ धाम की यात्रा को सुगम बनाने के लिए गोविंद घाट से हेमकुंड साहिब तथा सोनप्रयाग से केदारनाथ के बीच क्या किया जाएगा? रोपवे का निर्माण किया जाएगा। और इस परियोजना का शिलान्यास माननीय प्रधानमंत्री जी ने 21/10/2022 को किया था। तो ये दोनों चीज याद रखना, जो हमारा रोपवे बन रहा है वो गोविंद घाट से हेमकुंड और दूसरा सोनप्रयाग से केदारनाथ। वहीं दूसरा देखें मल्टी मॉडल के रूप में रोपवे, यमुनोत्री रोपवे भी बनाया जा रहा है। देहरादून में मेट्रो रेल की रूपरेखा के लिए कितने रुपए, 101 करोड़ का क्या किया गया है, बजट में प्रावधान किया गया है। या इस तरीके से पूछे मेट्रो कहाँ पर स्थापित की जाएगी पहली, तो देहरादून के अंदर। नेक्स्ट है गाइज आपका केंद्रीय सड़क अवस्थापना निधि योजना के तहत जनपद नई टिहरी में गंगा नदी के ऊपर जो पहले से ब्रिज था लक्ष्मण झूला पुल के समीप एक नया सेतु बनेगा। इसका नाम क्या है? बजरंग सेतु। तो बजरंग सेतु ऋषिकेश के अंदर कहाँ पर, जनपद पूछेगा तो नई टिहरी जन गढ़वाल, मतलब टिहरी गढ़वाल जनपद में। नेक्स्ट अगर देखेगा जिन्हीं के भाषण में बोला गया, सरकार ने फरवरी 2023 में प्रथम ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस का देहरादून में क्या हुआ था, आयोजन हुआ था। तो ये इंपॉर्टेंट है, पूछा भी जा चुका है कि पहली ग्रामीण विज्ञान कांग्रेस कहाँ हुई थी, फरवरी 2023 में देहरादून में। और वहीं जो मध्य क्षेत्रीय परिषद की बैठक हुई है वो भी देहरादून के अंदर ही हुई है। नेक्स्ट आपको याद रखना है गाइज, सिडकुल द्वारा केंद्र सरकार की प्लास्टिक पार्क स्थापित करने की योजना के अंतर्गत, पहले सिंपल याद रखो प्लास्टिक पार्क किस जनपद में बनेगा, यूएस नगर, सितारगंज फेज टू। नेक्स्ट है आपका एक जिला एक उत्पाद, जीआई उत्पाद और अन्य हस्तशिल्प उत्पादों के लिए काहे की स्थापना की गई है, एक यूनिटी मॉल। वैसे भी यूनिटी मॉल जो है ये केंद्र सरकार के बजट में बोला गया था, जिसके अंदर उस राज्य की या उस जिले की सभी चीज़ों को क्या किया जाएगा, बेचा जाएगा। तो ये है गाइज हमारा पूरा का पूरा बजट से रिलेटेड चीज़ें। आई थिंक इतने से आपका क्लियर हो जाएगा। अगर आपको पूरा डिटेल करना है तो मैंने इसमें मुख्यमंत्री सीएम, ये जो वित्त मंत्री हैं प्रेमचंद अग्रवाल जी का भाषण है, इसमें से जो पूछ सकता है वो मैंने मार्क कर दिया है। ऐप पर अलग से आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी बजट वाले सेक्शन में, तो वहाँ से जाके आप पढ़ सकते हो। कोई भी अगर डाउट है तो आप कमेंट करके बोल सकते हो। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thanks, have a good day.